हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने चैनल S J Hindi recipe में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे डिनर, सिंपल सा डिनर। तो डिनर की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो अभी हमने गैस ऑन कर दिया है, कढ़ाई रखी है, सरसों का तेल डाल देते हैं इसमें। तो सरसों का तेल जैसे ही थोड़ा सा गर्म होने लगता है और साथ में हम डालेंगे इसमें जीरा। तो साबुत जीरा हमने एक चम्मच साबुत जीरा डाल दिया है और तेज़ पत्ता थोड़ा सा और थोड़े से खड़े मसाले। तो एक छोटी इलायची, दालचीनी और जावित्री का ज़रा सा छोटे छोटे से टुकड़े हमने डाल दिए हैं। और जैसे ये थोड़ा सा चटकने लगेंगे, हींग डाल देंगे साथ में। और जैसे हींग और जीरा अच्छे से पक जाते हैं, साथ में डालेंगे एक प्याज। तो प्याज को भी भून लेते हैं। फ्रेंड्स, आज की रेसिपी अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। तो बनाते हैं डिनर और डिनर की रेसिपी शेयर करते हैं आप लोगों के साथ में। तो अभी ना प्याज जैसे ही पक गया है तो जैसे ही हल्का सा ब्राउन हुआ तो अभी हमने इसमें डाल दिया अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। तो ये होता है कि बना के रख लो अदरक लहसुन का पेस्ट, तो जब भी ज़रूरत हो तो डाल सक, डाल के तुरंत बना लो। और जैसे मसाले थोड़ा सा प्याज, अदरक, लहसुन पके, हमने डाल दिया है टमाटर। तो दो टमाटर हमने डाल दिया है, दो टमाटर काट के डाल दिया और थोड़ा सा इनको हम नरम होने तक पकने देंगे, ढक देंगे। तो दो तीन मिनट के लिए ढक देंगे। और दो तीन मिनट के, दो मिनट के बाद अभी हम देख लेते हैं प्याज अच्छे से गलाए नहीं। और टमाटर और साथ में हम डालेंगे इसमें अब कड़ी पत्ता। तो सूखा कड़ी पत्ता हमारे पास काफ़ी रखा हुआ है तो कड़ी पत्ता डाल देंगे और मसालों को थोड़ा सा टमाटर और प्याज को पकने देंगे। तो जैसे थोड़ा सा हल्का हल्का ये नरम होंगे, साथ में डालेंगे हम इसमें मसाले। तो सिंपल से मसाले हम डालेंगे वही हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला, लाल मिर्ची, काश्मीरी लाल मिर्ची, तीखी लाल मिर्ची, थोड़ी सी तीखी मिर्ची डाल देंगे, थोड़ी सी डाल देंगे काश्मीरी लाल मिर्च। काश्मीरी लाल मिर्च से कलर बहुत अच्छा आता है सब्जी का। और साथ में डालेंगे गरम मसाला, उसके साथ में हम डाल देंगे थोड़ा सा पाव भाजी मसाला। <clears throat> तो पाव भाजी मसाले से ना हमारी सब्जी बहुत बढ़िया सी बनेगी। नमक डाल देंगे इसमें टेस्ट के अनुसार और बस मसालों को अच्छे से पकने देंगे, थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। तो हम बना रहे हैं आलू मटर की सब्जी। आलू मटर बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है और अभी तो नया मटर भी आने लगा है, लेकिन हमारा जो मटर है ये फ्रोज़न वाला मटर है।
तो अभी मसाले हमारे अच्छे से ढकने के बाद हमने दो मिनट के लिए फिर से ढक दिया था। अभी हम देख लेते हैं टमाटर नरम हो गए हैं। टमाटर और मसाले अच्छे से मिक्स हो गए और इनको ना थोड़ा सा हम इसी कलचल से ना थोड़ा मैश कर देंगे तो अच्छे से और ज़्यादा बढ़िया से पक जाएँगे। एकदम टमाटर हमारे गल जाएँगे। तो मसाला हमारा हो गया है तैयार। सिंपल सी सब्ज़ी है, सिंपल सब्ज़ी, लेकिन बहुत ज़्यादा टेस्टी। और अब हम डाल देंगे सब्ज़ी। तो हमने आलू मटर जो काट के और धुल के रखा है तो आलू मटर भी डाल देंगे। आज हमने काटना छाटना कुछ भी शेयर नहीं किया। सिंपल सी हमने रेसिपी बस तैयारी कर ली अपनी और तैयारी के साथ साथ मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। तो अभी हमने डाल दिया है आलू मटर और मसालों के साथ आलू मटर को मिक्स कर लेंगे। बहुत ज़्यादा ये टेस्टी सब्ज़ी लगती है। आलू मटर तो सभी लोगों को अच्छा लगता है। तो आलू मटर की सब्ज़ी हमारी अच्छे से मिक्स हो गई और इसको हम ना बस ढक देंगे, दो मिनट के लिए ढक देंगे। और दो मिनट के बाद अभी हम देख लेते हैं तो मसाले और सब्ज़ी का जो फ्लेवर है ना एकदम बढ़िया सा आएगा। मसाले ना सब्ज़ी में अच्छे से मिक्स हो जाएँगे। और इनको फिर से अच्छे से हम चला देते, उलट पुलट देते हैं। उलट पुलट के नीचे ऊपर ऐसे कर देंगे थोड़ा सा तो हमारे मसाले और अच्छे से सब्जियों में लग जाएँगे और इनका जो फ्लेवर है बढ़िया सा आ जाएगा। अब हम डाल देंगे पानी। तो थोड़ा सा हम डालेंगे पानी, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा पानी डाल देंगे। वह हम बनाएँगे सब्ज़ी लुटपुटी वाली। ना बहुत ज़्यादा गाढ़ी, ना बहुत ज़्यादा पतली, लुटपुटी वाली बस थोड़ी सी। और तेज़ पत्ता इसका ना अच्छा नहीं लगता है तो इसका हम निकाल देंगे। फ्लेवर इसका आ गया है तेज़ पत्ते का सब्ज़ी में तो अब निकाल देंगे। और बस इतना पानी हमने एक गिलास पानी डाल दिया और ढक देंगे इसको, पाँच मिनट पकने देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं, अभी हम देख लेते हैं सब्ज़ी पक गई है। तो अभी हम देख लेते हैं सब्ज़ी अभी बिल्कुल भी पकी नहीं है, आधी आधी पक गई है तो इसको हम अच्छे से चला देंगे, फिर से पर नीचे इसको मिक्स कर देंगे, जिससे ना पूरी सब्ज़ी हमारी अच्छे से पक जाए, बढ़िया, और इसको फिर से हम ढक देंगे। और ढकने के बाद अभी हमने फिर देख लेते हैं, दो मिनट के बाद फिर देख लेते हैं। तो अभी भी थोड़ी सी इसमें ग्रेवी बची हुई है तो इसको फिर से हम चला देंगे। दो तीन बार इस तरह से देखना है कि खोल के किस तरह से सब्ज़ी हमारी पकी या नहीं, आलू गले नहीं तो आलू को हमने देख लिया, आलू में अभी गल गए हैं, लेकिन हल्का सा भी थोड़ा सा और चाहिए।
तो अभी हम डाल देंगे कसूरी मेथी और ये ना ढकने से बस सब्ज़ी एकदम बढ़िया परफेक्ट हो जाएगी। तो अब हमें इसको पकाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। सब्ज़ी हमारी तैयार हो गई। आलू मटर की टेस्टी सी सब्ज़ी। दो मिनट के लिए हमने एक मिनट के लिए और छोड़ दिया था कसूरी मेथी डाल के। तो अब कसूरी मेथी भी अच्छे से मिक्स हो गई, बढ़िया इसकी खुशबू आ गई और इसका जो पानी था सब्ज़ी में वो भी ग्रेवी ना वो भी जल गई। तो हमारी लुटपुटी वाली सब्ज़ी तैयार हो गई है। और ना इसको ढक के रख देंगे तो ढकने के बाद ना ये जब अभी निकालेंगे, जैसे थोड़ी सी ठंडी होगी तो इसका जो ग्रेवी है ना वो बिल्कुल भी ख़त्म हो जाएगी। तो अभी हम धनिया पत्ती डाल देते हैं और गैस कर देते हैं ऑफ़। बस हमारी सब्ज़ी हो गई आलू मटर की टेस्टी सी सब्ज़ी हो गई तैयार, सिंपल वाली। इसको रखते हैं साइड में। तो ये हो गई बढ़िया सी हमारी, देखो एकदम इसका रसा एकदम ख़त्म हो गया है, एकदम लुटपुटी वाली सब्ज़ी हमारी बढ़िया से आलू मटर की तैयार हो गई है। और अब इसको हम निकाल लेंगे खाने के लिए। तो इसको अभी फ़िलहाल हम रखते हैं साइड में और अब बनाएंगे रोटी। तो हमारे आज डिनर में होगी सब्जी और रोटी। सिंपल सी सब्जी रोटी डिनर में कभी-कभी ना इस तरह का भी बढ़िया लगता है। सिंपल सी सब्जी रोटी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। अभी हम बना लेते हैं रोटियां, क्योंकि बीच-बीच में सब्जी जितनी देर हमारी पकती रही इतनी देर में हमने आटा लगा के पहले से रख दिया था। तो अब हम रोटियां बना लेंगे। शाम के समय हल्का फुल्का और थोड़ा सा टेस्टी खाना अच्छा लगता है। आलू मटर की सब्जी रोटी इस तरह का खाना थोड़ा सा अच्छा लगता है और सभी के घरों में लगभग यही इसी तरह का खाना बनता है। तो हम सारी रोटियां बना लेते हैं। तो हमारा आज का डिनर सब्जी रोटी बढ़िया सा टेस्टी एकदम मज़ेदार और सभी लोगों को अच्छा लगेगा। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और सब्जी रोटी बनाना हो तो बहुत जल्दी बन जाता है, फटाफट से बन जाता है। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगता, दस मिनट में हमारा खाना तैयार हो जाता है। सब्जी पकने में भी नहीं ज़्यादा टाइम लगता, ना रोटियां बनाने में टाइम लगता है। तो दस मिनट में हमारी हो गई सब्जी रोटी, बढ़िया सा डिनर हमारा हो गया तैयार।
तो फ्रेंड्स, एक बार हमारी तरह से सिंपल सा बना के देखना, ट्राई करना। हल्का फुल्का खाना, सिंपल सा खाना, कभी कभी ऐसा खाना ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, अच्छा लगता है। तो हमने रोटियां भी बना ली, सब्जी हमारी तैयार हो गई है और अब हम निकालते हैं खाने के लिए। तो बढ़िया सी आलू मटर की लुटपुटी वाली सब्जी और रोटी डिनर में। तो हमारी रेसिपी अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक करना, कमेंट करना। मिलेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक थैंक यू, बाय। एंजॉय करिए मेरी रेसिपी, फुल वॉच करिए। आलू मटर की सब्जी, रोटी, अचार, खिचड़ी।